स्क्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं नमस्कार दोस्तों गुड मार्निंग आपका अपने परिवारता स्पीड स्टडी पर एक बार फिर से स्वागत है आज हम लोग जो है लूसेंट का निचोड के पार्ट टू पर पहुचे हैं और जो बच्चे पार्ट वन न देखे हो वो पार्ट वन जरूर देख लीजेगा पार्ट वन में दोस्तों हमने जो है दो चीजे डिसकस की थी जिसमें जो है पहला चीज हमने A का प्रियोग डिसकस किया था और N का प्रियोग किया था कि A कहां पे लगेगा N कहां पे लगेगा और हमने पहले पार्ट में दोस्तों ये बताया था कि जो है A और N इसका जो यूज होता है देखिएगा कि मतलब कि proper noun के पहले A, A, N का प्रियोग नहीं करते लेकिन वहीं कहीं पर proper noun के पहले A का प्रियोग करते हैं दोस्तो वहीं कहा था हमने कि अगर उच्चारण करते समय अगर आप उचारड करते समय वाबिल से जो है अगर आपको मिलेगा जैसे आपको अगर कह दिया जा यूनिवर्सिटी तो आप सोचेंगे यू, यू से है और यू का मतलब हो गया ए, ए, आ, ओ, यू वाबिल है आपका तो इसके पहले सोचेंगे आएन उनिवर्सिटी होगा लेकिन गलत हो जाएगा दोस्तों तो ये सारी चीजे हमने पहले भाग में बताई है अगर आप उसको नहीं देखें है जरूर देख लीजेगा तो चलिए देखते हैं आज हम लोगों का जो टॉपिक है आज हम लोग दा का प्रियोग करेंगे और चलिए देखते हैं कि दा के प्रियोग में आज जो है हम लोग कहां बहुचे है तो दा कहां पर लगता है पहले आप ये समझे दा को उस नाउन के पहले लगाएं जिसकी चर्चा की जा चुकी हो मतलब चुकी दा का जो प्रियोग होता है वो डिफनिट आर्टिकल के लिए होता है आप कुछ़ बच्चे सोच रहे होंगे डिफनिट आर्टिकल मतलब क्या है तो देख़े डिफनिट का मतलब होता है जो निश्चित कर दे जयसे अगर हमने कह दिया कि माउंटेन तो mountain का मतलब हो गया परबत बहुत सारे परबत हैं लेकिन अगर हमने किसी एक mountain को ले लिया जैसे दा कंचन जंगा तो हमने कंचन जंगा इसपेसल एक परबत को ले लिया तो इसलिए कंचन जंगा एक विसेश परबत हो गया उसी तरह अगर हमने कही दिया रीवर, तो रीवर तो बहुत सारी नदिया है, लेकिन हमको किसी विसेश नदी की उचर्चा करनी होगी, तो क्या करेंगे जैसे दा गंगा, मतलब गंगा अपने में अकेली है, और जो चीज अपने में अकेला रहेगा, उसके पहले दा का प्रि He is eating an apple, वह एक सेव खा रहा है, दा आपल is very sweet, अब देखिए पहले वाकि में बताया गया कि वह सेव खा रहा है, और इसी सेव के बारे में दुवारा बताया गया, तो इसलिए आपल के पहले दा का प्रियों किया गया, यानि कि दा आपल is very sweet, उसी तरह दोस्तों अगर हम इ चर्चा दूसरे वाकि में भी की गई है, इसलिए बैक के पहले दा का प्रियों किया गया, अर्थात नियम एक में दोस्तों हमने क्या देखा, नियम एक में देखा कि जब किसी वस्तु को पहले कहा गया हो, और बाद में फिर से उसी वस्तु के बारे में बता जाता है, तो बहां पर दा का प्रियोग करते हैं, पहला नियम आसान नियम, दूसरा क्या है सुनिएका, कॉम्प्रेटिव डिग्री से पहले जब यूज एडवर्ब की तरह किया जाया, मतलब का मतलब क्या हुआ दोस्तों, मैंने आपको दो चीज बताया था, एक आपको एड़जेक्ट या pronoun को modify करता है मतलब किसी sentence में noun या pronoun की जो विसेशता बताता है उसे adjective कहती है लेकिन वही अगर adverb की बात करें दोस्तो तो adverb हमारा verb की विसेशता बताएगा और पूरे sentence की जो विसेशता बताएगा वही हमारा adverb कहलाता है मतलब कि adverb जो है verb की भी विशेष्टा बताता है adverb जो है adjective की भी विशेष्टा बताता है और adverb जो है पूरे sentence की विशेष्टा बताता है तो उसे adverb कहते हैं ठीक अब क्या कह रहा इसमें सुनिएगा comparative degree से पहले जब इसका use adverb की तरह किया जाए तो उसके पहले दा का प्रियोग करते हैं जैसे देखे the more you read the more you learn मतलब दोस्तों अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि the more you read मतलब क्या हुआ इसका कि the more मतलब जितना और you read मतलब तुम पढ़ोगे जितना तुम पढ़ोगे the more you learned उतना तुम सीखोगे मतलब जितना तुम पढ़ोगे उतना तुम सीखोगे तो यहाँ पर देख रहे होगे more का प्रियोग किया गया है और more का प्रियोग जो है किस प्रार किया गया है अइड वर्ब की तरह किया गया अर्थात यह more जो है इस sentence को modify कर रहा है मतलब you read you read तो दोस्तो you read का मतलब तुम पढ़ते हो अब इसके पहले अगर the more कर दिया गया और more का मतलब हो गया की जितना अधिक तुम पढ़ते हो अर्थात ये क्या कर रहा है you read अर्थात तुम पढ़ते हो इसी को modify कर दे रहा इसी की विशेष्टा बता दे रहा है इसी लिए इसके पहले दाक अपरियोग किया गया वहीं दूसरा लिखा है The more you learn, the more you earn मतलब जितना तुम सीखोगे उतना तुम एकठा करोगे उतना तुम कमाई करोगे तो ये चीज है आगे देखते हैं दोसो rule number 3 पे क्या है हमारा सुनिएगा कह रहा है जब comparative degree से पहले कोई selection करना हो क्या कह रहा है जब comparative degree से पहले कोई selection करना हो जैसे He is the more intelligent of the two मतलब जब किसी जैसे माल लीजिये कि ये एक कक्षा है और इस कक्षा में 3-4 लोग हैं दोस्तों अब माल लीजिये मैं किसी इसकी बात कर दूँ इसका अगर माल लीजिये ए नाम है तो मैं क्या कहूंगा कि ए is more intelligent than other तो ए जो है इन और सब से ज़्यादा बुद्धिमान है तो उसी तरह दोस्तों यहाँ पर क्या किया गया He is more intelligent of the two मतलब He is more intelligent ज़्यादा बुद्धिमान of the two मतलब दो में से वहीं आगे देखिए रभी is stronger of the two रभी मतलब रभी is stronger मतलब की मजबूत है of the two मतलब दो में से रभी दो में से ज़्यादा ताकत वर है वहीं अगर हम आगे चर्चा करें दोस्तों एक बार जल्दी से कमेंट करिए आप लोग एक बार जल्दी से कमेंट करिए अब सेख नील प्रताप नितेश कुश्वाहा आप लोग कमेंट करिए काफी टाइम हो गया आज आप लोग के कमेंट भी मैं नहीं पढ़ा लेकिन जो है एक बार जल्दी से आप लोग comment करिए share करिया और देख रहा हूं बहुत कम like है दोस्तों एक बार like करिए एक बार like करिए अब सेख पवन भाई बंधू एक बार like करिए नितिन राठा और आप जो है कल class में नहीं थे एक बार like करिए चलिए देखते हैं अगला rule क्या है चौथा rule सुनिएगा चौथा रूल है हम लोगों का कि सुपरलेटिब डिगरी के पहले याद रखिएगा दोस्तों सुपरलेटिब डिगरी के पहले हमेशा दा का प्रियोग करते हैं जैसे the best the intelligent the most intelligent तो दोस्तों he is the most intelligent of our class वह हमारे class में सबसे जादा बुद्धिमान है जब सब की तुलना की जाए सब में किसी एक को बिष्ट बताया जाए दोस्तों तो वहाँ पर दा का प्रियोग किया जाता है वहीं अगर हम बात करें सीता इज दा बिष्ट गर्ल सीता सबसे अच्छी लड़की है दोस्तों तो चुकि क्या कह रहा है कि गर्ल में सबसे अच्छी कौन है सीता है तो आगे दिखते हैं अगरा sentence हम लोगों का क्या है कह रहा है दोस्तों कह रहा है singular noun के पहले जब वह पूरे ग्रूप के बारे में बताए मतलब singular noun लिखा गया हूँ और वह पूरे ग्रूप के बारे में बता रहा हूँ ठीक जैसे He dog is faithful animal He dog a faithful animal या दा एक मिनट रुक जाएगे दोस्तों यहाँ पर कट गया है He dog नहीं होगा यह होगा The dog The dog is a faithful animal The dog मतलब कुटा is माने है A faithful animal वफादार जानवर जी हाँ दोस्तों कुटा वफादार जानवर है दोस्तों अब यहाँ पर the dog चुकि डाग हमारा singular noun है और यह जो है पूरे ग्रूप के बारे में बता रहा है अर्था तो चाहे जितने भी कुटे हों दोस्तों वो सभी कुटे क्या होते हैं वफादार होते हैं अब आप लोग यह मसोचेगा कि हमारे गाउं में एक कुटा है वो वफादार नहीं कि हाथी जो है बहुत विसाल या बहुत बड़ा जानवर होता है तो पूरे हाथी की बात की जा रही है अर्थाद जब किसी ऐसी चीज का प्रयोग किया गया हो जो पूरे ग्रूप के बारे में बताए दोस्तों जैसे दोस्तों अभी आपने देखा कुत्ते का देखा हाथी का देखा उसी तरह आप एक example दीजिये जो unique हो दोस्तों आप एक कोई example दीजिये जो unique हो बताईए कि क्या जो है कोई example है आपकी नजर में तो comment करिएगा offline comment करिएगा मैं देखूंगा कौन सा बच्चा जो है इतनी दूर तक सोच सकता है आगे देखते हैं दोस्तों कोई religious group हो कोई name of empires हो कोई event हो event of the history कोई name of the dependence हो कोई name of the political party हो कोई train हो planes हो name of newspaper हो important building हो name of river हो name of canals हो canals का मतलब होता है दोस्तों नहर और name of ocean किसी समुद्र का नाम हो तो इससे पहले दोस्तों इससे पहले दाकप्रियों करते हैं जैसे क्या कहा दोस्तों सुनिएगा कोई religious group हो या कोई name of empires हो जैसे गंगा इजे हाली वीवर तो गंगा एक पवित्र नदी है दोस्तों गंगा एक पवित्र नदी है और गंगा हमने कहा दोस्तों गंगा अपने में अकेली है इसलिए इसके पहले दाकप्रियों करेंगे अर्थात the गंगा is a holy river वहीं दोस्तों the Hindus are hypocrites the Hindus अब चुकी देखिए दोस्तों यहाँ पर हिंद वो की बात की जा रही है इसलिए इसके पहले दा हिंदू लिखा गया वहीं the pacific ocean is great the pacific ocean यानि कि प्रशांत महासागर प्रशांत महासागर is great महान है दोस्तों तो अब चुकी मैंने कहा दोस्तों चाहे आपकी किसी समुद्र की बात की जाए चाहे आपकी किसी नदी की बात क जाए या किसी बिल्डिंग की बात की जाए दोस्तों दा ताज दा ताज दोस्तों बिल्डिंग है अपने में अकेली है तो इसलिए उसके पहले दा कप्रियोग करेंगे या फिर दोस्तों कोई नेम आफ रीवर मैंने बता ही दिया दोस्तों कोई न्यूज पेपर हो और कोई ड्यूज पेपर रहेगा तुसके पहले भी दाक अप्रियोग करेंगे दोस्तों वहीं अगर कोई ट्रेन रहेगी दोस्तों तुसके भी पहले दाक अप्रियोग करेंगे जैसे दराजधानी एक्सप्रेस इज लेट टूडे दराजधानी एक्सप्रेस मतलब राजधानी नज़्दीक है दोस्तो अब हम लोगों को हम लोगों के पास दोस्तो बिलकुल भी समय नहीं है और हमने कहा था कि सर्फ रोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में है तो दोस्तों देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है दिन रात एक कर दीजिए सारी क्लासेज अटेंड कीजिए जो क्लासेज छूट जाए उसे बाद में देखिए आगे देखते हैं दोस्तों अगला रूल क्या है साथवाँ यूनीक चीजों के पहले दाक अपरियोग किया नहीं अकेला नहीं न ब्रस्पतिवार के जो नहाए ब्रस्पति जो नग्रह है उकरे धेर चंद्रमा है तो बच्चा हम पूरे ब्रम्हांड की बात नहीं कर रहे हैं हम अपने यहां की बात कर रहे हैं अगर अपनी बात की जाए दोस्तों तो चंद्रमा अपने में अकेला ह अर्थाद the moon हो जाएगा उसी तरह universe कर दिया जाए दोस्तों तो universe के मतलब ब्रम्हांड और ब्रम्हांड अपने में अकेला है क्या कोई और ब्रम्हांड कहीं हो सकता है दोस्तों तो वही the universe लिखा है वहीं दोस्तों the world बिश्व वहीं the sun सूर्य अपने में अकेला है तर्थाद कोई unique चीज रहेगी दोस्तों तो उसके पहले दाख अप्रियोग करती है वहीं अगर हम आगे चर्चा करें तो आगे क्या कह रहा है सुनिएगा नोट में heaven, hill, god, parliament के पहले दाख अप्रियोग नहीं करती है कुछ लोग सोचेंगे कुछ लोग सोचेंगे तो भगवान तो अकेला है कुछ लोग सोचेंगे भगवान तो अकेला है तो दोस्तों भगवान कैसे अकेला है भगवान अकेला थोड़ी है अरे संकर भगवान गड़ेश भगवान सा स्वती माता ब्रह्मा जी, बिश्णू जी, महेश जी संकर जी, धेर जैने आए न तो जब धेर जैने आए तो कहां से अकेल होई गे, वही अगर हम बात करें दोस्तो हीविन, हीविन का मतलब स्वर्ग कुछ लोग सोचेंगे अरे स्वर्ग तो अकेला है, स्वर्ग, स्वर्ग नहीं दोस्तों स्वर्ग, कहेंगे स्वर्ग तो अकेला है दोस्तों, तो ऐसा नहीं है, हम लोग तो उसके बारे में जानते ही नहीं है दोस्तों, तो कैसे चर्चा की जाए, तो हीविन, स्वर्ग, वहीं दोस्तो हिल, नर्क, तो इसके सब के पहले दा कप्रियोग नहीं करते हैं, आगे देखते हैं, कोई religious book हो, कोई religious book हो, तो उसके नाम के पहले दोस्तो दा कप्रियोग करते हैं, जैसे दा कुरान, दा बाइबल, दा रामाइना, दा महाभारत, दा बालमी की, दा बालमी की तो दोस्तों कोई धार्मिक बुक हो तो उसके पहले भी दाखा प्रियोग करती हैं यह रूल है दोस्तों इसको सबको लिखते चलिएगा अभी मत लिखिएगा अभी आप समझ लीजिए उसके बाद जब आपको पीडियाफ देंगे तो आप इसको नोट्स बना लीजिएगा दोस्तों पीडियाफ के भरोसे मत रहिएगा नोट्स बना लीजिएगा नोट्स में को महा महराथन मिलेगी जो आपको संडे को महा महराथन मिलेगी 50 golden rule जी हाँ दोस्तों 50 golden rule पर हम चर्चा करेंगे दोस्तों और वो live on board रहेगा दोस्तों live on board रहेगा अर्थाद board पर बताया जाएगा 50 rule आपके clear कराये जाएगे और जहां मैं बता दूँ आपको कि आपके exam होने तक दोस्तों हम लोग 1500 rule पढ़ेंगे दोस्तों 1500 golden rule पढ़ेंगे तो चलिए आगे चर्चा करते हैं दोस्तों आगे क्या कहरा सुनिएगा आगे क्या कहरा सुनिएगा नेशनल्टी नेशनल्टी एक्सप्रेस करने वाले वर्ड से पहले दा कप्रियों करते हैं जैसे किसी देश की चर्चा की जाए दोस्तों जैसे दा इंडियन इंडियन का मतलब होता है दोस्तों भारती और उसी के पहले दा इंडियन लग गया अर्थात किसी nationality को और्थात किसी राष्टियता को भ्यक्त किया जा रहा है भारती है यानि कि दा इंडियन अंग्रेज, दा इंग्लिस फ्रेंच, फ्रांसीसी दा प्रेंच, तो ये सब चीज है दोस्तो जब किसी देश की nationality की चर्चा की जाए तो उसके पहले भी दा का प्रियोग करते हैं वहीं दोस्तों आगे अगर हम बात करें तो सुनिएगा जब एक adjective का यूज noun की तरह किया जाए क्या कहा हमने जब किसी adjective का यूज किसकी तरह हो दोस्तों noun की तरह हो तो उसके पहले दा लगाने से पूरे group को दिखाता है मतलब अगर दोस्तों जैसे young young का मतलब होता है जवान ये आपका adjective है दोस्तों ये आपका adjective है जैसे कहा जाता है न young boy तो young boy जवान लड़का नव यूवक लड़का तो दोस्तों यहाँ पर boy की विसेश्ता बताया जा रहा है boy की क्या विसेश्ता है कि boy young है तो वही कह रहा है कि जब noun के पहले adjective अगर किसी adjective के पहले दा लगा दिया जाता है तो वो पूरे group को दिखाता है जैसे the young the young का मतलब हो गया दोस्तों youth you are वही दोस्तो the old the old का मतलब breathe the poor माने गरीब the rich अमीर the male मनुश या मतलब the male मतलब की पुरुस और the female मतलब महिला तो जब किसी adjective का use noun की तरह किया जाता है तो उसके पहले दा का प्रियोग करते हैं दोस्तों वही अगर हम आगे बात करने क्या कह रहा है कि आगे देखिए important कौन सा है मैं बता रहा हूं दोस्तों बाकी तो आप जानते हैं east, west, sky, moon world, country, environment इसको सब बता चुका हूं दोस्तों ठीक आगे देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों यादि दो noun एक ही person के लिए यूज किया गया हो तो पहले noun के पहले दा लगाते हैं मतलब दोस्तों जब एक ही व्यक्ति के बारे में दो वाक लिखा गया हो जैसे सुनिएगा जैसे दोस्तों the manager and director of this institute is coming today इन नहीं होगा दोस्तों is coming today होगा तो आप देखिए the manager and director the manager and director दोस्तों इसका मतलब की जो व्यक्ति है वही manager भी है और वही director भी है तो जब एक ही व्यक्ति जब एक ही व्यक्ति दोनों काम करे अर्था दो नाउन को एक ही person के लिए यूज किया गया हो manager भी एक ही व्यक्ति है director भी एक ही व्यक्ति है जो वेकती है वही manager भी है वही director भी है तो इसलिए दोस्तों एक के पहले डालग आएंगे और इसमें एक rule आओर आता है दोस्तों याद रखिएगा कामन एनर्व में पूछ लेगा क्या आएगा सुनिए गारू के color change करते हैं color change करते हैं दोस्तों अब देखिएगा जैसे दोस् of this college are or are नहीं दोस्तों is रुक जाएगा is coming मतलब दोस्तों the manager and the director क्या कहरा देखिएगा कह रहा है दोस्तो the manager and the director of this college is coming अब यहां का मतलब इसका मतलब क्या हुआ दोस्तो इसमें यहां भी दालगा हुआ है इसमें यहां भी दालगा हुआ है और यह प्रस्ण common error के लिए दे दिया जाएगा और very important है दोस्तो बहुत important है याद रखिएगा जब भी जब भी दा अर्था दो नाउन लिखा हो और दोनों के पहले दा लिखा हो इसका मतलब यह हुआ कि director कोई दूसरा वेकती है और manager कोई दूसरा वेकती है इसका मतलब दोस्तो दो लोग आ रहे हैं इसका मतलब दो लोग आ रहे हैं और दो लोग आ रहे हैं तो इसलिए यहाँ पे इज नहीं होगा यहाँ पे दोस्तों आर होगा क्या होगा यहाँ पे आर होगा तो यह चीज है दोस्तों तो अगर जो है दो नाउन लिखा हो तो पहले वाले के पहले दाग तब लगाते हैं जब दोनो नाउन एक ही व्यक्त के बारे में बताए और यहाँ पर जो वर्ब होगी दोस्तो जो वर्ब होती है वो आपकी सिंगुलर वर्ब प्रियोग की जाती है दोस्तों ठीक तो यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर यह वाला था यह नहीं था ये नहीं था ये था तो दोस्तो रुख जाएगा ये था देखिए यहाँ पर the manager and the director था अर्थात एक के पहले दा लगा था इसलिए यहाँ पर each होगा दोस्तो और इसको आप correct कर लीजेगा दोस्तो पीडियफ में यहाँ पर in है इसको आप correct कर लीजेगा दोस्तो आप अभी मतलब इसका मतलब की manager अलग है डारेक्टर अलग है जैसा कि अभी बताया और इसके साथ देखी दोस्तो आर कप्रियों किया गया है अर्थात अगर दोनों के पहले दा लगेगा तो plural noun plural एक मतलब की plural helping verb लगेगी और अगर एक के पहले दा लगेगा तो singular helping verb लगेगी याद र देखिएगा अब देखिएगा अगर दोस्तो republic kingdom state जुड़े हो तो दा लगाते हैं जैसे इंडिया इजे great country भारत एक महान देश है दोस्तो तो इंडिया चुकि किसी country का नाम है और country के नाम के पहले दा का प्रियोग नहीं करेंगी वहीं देखिए the united kingdom is a beautiful place the united kingdom जो है वो एक बहुत सुन्दर अस्थान है दोस्तों वहीं देखिए दोस्तों committee club foundation trust के नाम से पहले दा का प्रियोग करते हैं कोई committee हो कोई club हो कोई foundation हो कोई trust हो इसके सब के पहले दा का प्रियोग करते हैं दोस्तों जैसे the hind club the WHO world health organization the राजिव गांधी trust तो अगर दोस्तों कोई trust हो कोई club foundation हो तो इसके पहले दा का प्रियोग करते हैं वहीं आगे चर्चा करें दोस्तों तो go to the cinema go to the cinema दोस्तों go to the theater come to the point keep to the left what is matter का यूज करते हैं ठीक तो ये भी था दोस्तों याद रखिएगा दोस्तों जो इसकी pdf मिलेगी pdf का जो password है दोस्तों pdf का जो password है दोस्तों pdf का जो password है 666 risk pdf का password है 666 seban जी हां दोस्तों 6666 seban लिख लीजिए कहीं पर ये pdf का password है आगे चलते हैं दोस्तों देखिएगा article लो article मतलब कुछ हैं जिसके पहले article का प्रयोग नहीं करते हैं तो इसको इसमें कुछ बताने के लिए नहीं है दोस्तों इसको आप देख लिजेगा भोजन के नाम के पहले दा ना लगाएं रंग भासा के पहले दा नहीं लगता चर्च के नाम के पहले संत का नाम हगर हो तो ये सब दोस्तों तो इसको मैं दे दूँगा पीडियाप तो आप जो है इसको पीडियाप दे दूँगा दोस्तों तो इसको पढ़ लीजेगा नो आर्टिकल किसके पहले आर्टिकल नहीं लगता है बाकि सारी चीजे दोस्तों हमने बता दी जो लोग नए जुड़े होंगे उनको थोड़ा समस्या हुई होगी लेकिन कल आप लोग जो है कल की क्लास देख लीजेगा एकदम दमदार क्लास है तो इसलिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों लाइक करिएगा सेर करिएगा कमेंट करिएगा और बताईएगा कि समझ में आया की नहीं बताईएगा दोस्तो समझ में आया की नहीं अबिशेख नील परताप आसीश Хотण अगले वीडियो में नमस्कार धन्यवाद झाल झाल